आगे हमको देखना है मिश्रण क्या होता है। तो यहाँ पर तक हमने क्या देखा है, यहाँ तक हमने देखा है कि यौगिक क्या होता है और यौगिक के प्रॉपर्टीज क्या होता है, साथ ही साथ तत्व और यौगिक में अंतर क्या होता है। मिश्रण के बारे में देखना है, इंग्लिश में जिसको मिक्सचर बोलते हैं। ऐसा नहीं है, हमने जब चैप्टर शुरू कर रहे थे तो वहां पर भी बात किया था कि मिश्रण हम किसको कहेंगे या मिश्रण क्या होता है। यौगिक के बारे में हमने क्या देखा है कि दो या दो से अधिक पदार्थों को एक निश्चित अनुपात में मिलाने से यौगिक बनता है। यहाँ पर अमाउंट फिक्स होता है, अनुपात फिक्स होता है। जल बनाने के लिए तीन भाग, यहाँ पर एक भाग हमको हाइड्रोजन चाहिए और आठ भाग ऑक्सीजन चाहिए, तभी जल बना पाएंगे। बट मिश्रण बनाने के लिए हमको ऐसा कुछ नहीं, कोई रूल नहीं है, कोई नियम नहीं। दो या दो से अधिक पदार्थों को किसी भी कैसे भी मिला दो तो मिश्रण बन जाएगा, है ना। तो दो या दो से अधिक पदार्थों को किसी भी अनुपात में मिला देने से मिश्रण का निर्माण हो जाता है। साधारण सा परिभाषा है, ठीक है। दो या दो से अधिक पदार्थों को किसी भी अनुपात में मिलाने से मिश्रण बनता है। जैसे उदाहरण की अगर हम बात करें, उदाहरण की अगर हम बात करें तो हमारे पास सपोज चीनी है और पानी है। अब कोई फिक्स नहीं है कि चीनी कितने चीनी में कितना पानी मिला, तुम्हारा मन है ना, तुमको बहुत ज्यादा मीठा पीना है, बहुत ज्यादा अधिक चीनी मिला लो, पानी से ज्यादा चीनी मिला दो, मिलेगा ही नहीं। तो चीनी और पानी का मिश्रण बनाते समय ये कोई फिक्स नहीं होता है कितना पानी में कितना चीनी हमको मिलाना है। हालांकि कितने पानी में कितना चीनी घुलेगा ये बात तो फिक्स होता है, बट कोई आदमी मीठा अगर पीना है तो ज्यादा चीनी पिएगा, कोई आदमी अगर कम मीठा पीना चाहता है तो कम चीनी डालेगा। तो ये कोई फिक्स नहीं होता है। इसी तरह से चीनी नमक हो गया, ठीक है जी। बालू और सीमेंट का जब हम मिश्रण बनाते हैं घर बनाते समय, तो उसमें अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग अनुपात में बालू और सीमेंट को मिलाया जाता है। यहां भी रेशियो कोई फिक्स नहीं है कि इतना बालू के साथ इतना सीमेंट मिलाना है। तो कहने का मतलब है यह भी एक प्रकार का मिश्रण है। नदी में चले जाओ, जल में बहुत ढेर सारे मिट्टी मिले होते हैं, वो भी पानी और मिट्टी का क्या हो जाएगा, मिश्रण तुम्हारा वहां पर हो जाएगा। तो ये जो सारे उदाहरण हमको, अच्छा कंकड़, कई बार होता है ना, दुकान से हम लोग चावल या दाल खरीद के लाते हैं तो उसमें पत्थर, छोटे-छोटे पत्थर मिलते हैं, तो ये भी तो मिश्रण है, चावल और दाल का मिश्रण हो गया, ठीक है। और हमारा चावल और कंकड़ का मिश्रण हो गया, दाल और कंकड़ का मिश्रण हो गया, तो ये भी मिश्रण है। तो मिश्रण तुमको आई होप समझ में यहाँ पर आ गया होगा। चलो जी, हवा, कुछ मिश्रण के उदाहरण में बात करेंगे। हवा एक मिश्रण है। क्यों मिश्रण है? क्योंकि हवा के अंदर देखो कार्बन डाइऑक्साइड भी होता है। अगर कार्बन डाइऑक्साइड नहीं होता तो फिर पेड़ कैसे जीवित रहता? और हम लोग छोड़ते हैं कार्बन डाइऑक्साइड तो वो कहाँ जाता है? वायुमंडल में ही जाता है। तो हवा के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड होता है, नाइट्रोजन होता है, ऑक्सीजन होता है, ठीक है। इसके अलावा तुम्हारा और भी है, <clears throat> ओजोन होता है।
तो हवा के अंदर ये सारे गैस बिना कोई केमिकली रिएक्शन किए हुए, बिना कोई किसी केमिकल रिएक्शन के साथ परस्पर मिले होते हैं। तो ये सारे हवा भी है, बहुत सारे गैसों का क्या है, एक मिश्रण, बहुत सारे गैस और धूल कणों का मिश्रण है, धूल कण और जल के वाष्प कणों का मिश्रण है, ठीक है। दूसरा है बारूद। बारूद में मुख्य रूप से पोटेशियम नाइट्रेट, चारकोल और गंधक, ये सबको मिला करके बारूद का निर्माण किया जाता है। जो बम होता है ना वो, उसका निर्माण किया जाता है। क्या क्या होता है? पोटेशियम नाइट्रेट, चारकोल और गंधक को मिलाने से बारूद का निर्माण होता है, ठीक है। आगे तीसरा उदाहरण देखो, इस्पात। इस्पात इस्पात में मुख्य रूप से तो लोहा होता है, लेकिन लोहा और कार्बन होता है। लोहा और कार्बन के अलावा कुछ और पदार्थ होता है, जैसे वेनेडियम हो गया, क्रोमियम हो गया, मैग्नीज हो गया। ये सारा सारा पदार्थ जब मिला मिलाया जाता है तो यहाँ पर किसका निर्माण होता है? इस्पात का निर्माण होता है। तो यहाँ पर जो हवा है यह भी एक प्रकार का मिश्रण है, इसमें अलग अलग गैस होता है। बारूद के अंदर पोटेशियम नाइट्रेट, गंधक और कोयला होता है, यह भी एक प्रकार का मिश्रण है। इस्पात के अंदर में कार्बन और लोहा तो होता ही है, बट थोड़ी मात्रा में निकेल, क्रोमियम, मैग्नीज और वेनेडियम भी पाया जाता है, ठीक है। <coughs> ये साधारण मिश्रण के कुछ उदाहरण तुमको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है। मिश्रण के अवयव क्या होता है? तो हमने कहा मिश्रण के अवयव का मतलब है कि मिश्रण किन पदार्थों का बना हुआ है। हमने क्या किया, हमने क्या किया, यहाँ पर एक गिलास पानी लिया, एक गिलास पानी में थोड़ा सा नमक डाला, थोड़ा सा पानी डाला, थोड़ा सा इसमें जो है ना रसना डाला, है ना। तो ये जो मिश्रण बनाना है इसमें तीन पदार्थ, चार पदार्थ है, एक तो नमक, पानी, रसना है, तीन ये हो गया और चौथा पानी। तो चार पदार्थों से मिलकर के ये मिश्रण यहाँ पर बन रहा है। तो ये चारों के चारों क्या हो जाएगा, ये चारों का चारों पदार्थ मिश्रण का अवयव हो जाएगा। तो मिश्रण जिन भी पद, जिस भी पदार्थ से मिलकर के बना होता है उसको हम लोग बोलते हैं मिश्रण का अवयव, ठीक है। जैसे अगर दाल और चावल, जैसे देखो दाल है और दाल है और कंकड़ है, इससे एक मिश्रण बना, दाल कंकड़ मिश्रण बन रहा है ना। तो यहाँ पर मिश्रण का अवयव क्या हो गया, दाल और कंकड़। पानी और मिट्टी, पानी और मिट्टी, इससे मिलकर के एक मिश्रण बना। तो यहाँ पर मिश्रण का अवयव क्या हो गया, पानी और मिट्टी। तो बेसिकली यही कहने का मतलब है कि जिस भी कणों से मिश्रण बना होगा उसको हम लोग मिश्रण का अवयव कहते हैं। चलो जी, हो गया क्लियर। अगला जो उदाहरण है, अगला जो टॉपिक है ना हमारा, वो है मिश्रणीय द्रव। मिश्रणीय द्रव क्या होता है, आओ जरा देखिए। मिश्रणीय द्रव वह द्रव होता है जो अपने अंदर किसी दूसरे पदार्थ को घुला लेता है, उसको हम लोग मिश्रणीय द्रव कहते हैं। जैसे जल, जल के अंदर मिट्टी घुल जाता है, जल के अंदर तुम्हारा चीनी घुल जाता है, जल के अंदर तुम्हारा अल्कोहल घुल जाता है, जल के अंदर तुम्हारा जो है तो नमक घुल जाता है। तो यहाँ पर क्या है ना, अल्कोहल और जल दोनों ही क्या है, मिश्रणीय द्रव है। मिश्रणीय द्रव का मतलब है वैसा द्रव जो अपने अंदर दूसरे पदार्थों को घुलाने की क्षमता रखता है, मिश्रणीय द्रव कहलाता है, जैसे जल और अल्कोहल, है ना। जल मिश्रणीय द्रव क्यों है, देखो जरा, जल मिश्रणीय द्रव क्यों है, क्योंकि जल के अंदर चीनी घुलेगा क्या, बिल्कुल घुल जाएगा। जल के अंदर देखो नमक घुलेगा क्या, बिल्कुल घुल जाएगा। जल के अंदर तुम देखो यहाँ से मिट्टी घुल ही जाता है, है ना, लगभग लगभग घुल ही जाता है, रसना भी घुल जाता है तुम्हारा। तो जल इतने और भी बहुत सारे पदार्थों को जल अपने अंदर घुलाने की क्षमता रखता है, है ना। पोटेशियम डाइक्रोमेट को भी जल घुला लेता है, पोटेशियम डाइक्रोमेट ले लो, पोटेशियम डाइक्रोमेट को भी जल घुला लेता है। तो ऐसा कोई भी द्रव जो दूसरे पदार्थों को घुलाने की क्षमता रखता है मिश्रणीय द्रव कहलाता है। जल भी एक मिश्रणीय द्रव है और अल्कोहल में भी बहुत सारे पदार्थ घुल जाते हैं, इसलिए अल्कोहल भी एक प्रकार का मिश्रणीय द्रव है, ठीक है।